हाई फ्रेंग्स गुड मॉर्निंग वेलकम टो आएकसेंबी आपसा बच्चे हैं और प्रिपेरिंग वेल फॉर एक्जामिनेशन शुम करते हैं आज का हमारा करेंट अफेर जो की है 13 जून 2023 तो सबसे पहला न्यूज आज जो देखेंगे वह है रिलेडेट टो सेभी तो जब यह बोर्ड मेंबर थे सुभाष चंद्रायन पुनीद गोयंका तो यह लेटर ओफ कमफर्ट करके होता है यह लेटर ओफ कमफर्ट के थू इन्होंने क्रेडिट फैसिलिटी एक्स्टेंड किया राइट तो लेकिन वह बहुत मल्टिपल मतलब जिसको हम युजिली शेल कमफर्ट कमफर्ट के बहुत सारे कमफर्ट के घूम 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 के वह कहां पर आया जिए ग्रूप के यह बोर्ड मेंबर थे तो इससे हुआ यह कि इनको पर्सनल फायदा बहुत हुआ मतलब कुछ 200 क्रोल रुपए के आज पास इनको फायदा हुआ तो सेभी ने मैनेजिंग डिरेक्टर है नहीं सुभास चंद्र एन मैनेजिंग डिरेक्टर और सीओ है पुनीट गवेंका यह दोनों कोई भी लिस्टेट कंपनी में कोई की पोजिशन होल्ड नहीं कर सकते तो इस बिकेस सेट बैक फॉर देर करियर क्योंकि लिस्टेट कंपनी कोई भी में ये अभी कोई की position hold नहीं कर पाएंगे ये सेवी ने बोल दिया for allegedly diverting assets of SL group companies ठीक है तो ये important news है बरते आगे next news में अब हम देखते है retail inflation and IAP तो देखो retail inflation क्योंकि ये and IAP ये monthly data है ये data कौन देता है ये data है आपका NSO, NSO किसके office के अंडर में आता है actually इसको ऐसे अगर लिखेंगे तो आपको अच्छा समझ में आएगा MOSPI इस ministry के अंडर में एक office आता है NSO वो ये data monthly release करती है क्या data IIP और CPI inflation आपको याद रखना है कि CPI का data में मन्त के लिए 4.25 हो गया क्या में 2023 ठीक है अगर हम IAP की बात करें तो IAP भी बरता हुआ नजर आ रहा है ये है April का 2023 तो देखो IAP का data आने में थोड़ा सा time लगता है because it's about industrial index तो 12 सा data collect करने में NSO को time लगता है तो एक मेना पीछे चलता है वो लेकिन अगर हम inflation की बात करें तो inflation तो में मेने का आ गया है तो देखो inflation अभी के दिन में क्या है 4.25% जो कि RBI का जो tolerance band है 2-6% उसके अंदर में है तो इससे होता ये है कि 2-6% के अंदर में होने का मतलब ये है कि RBI अब growth में focus कर सकता है because inflation तो already controlled है क्योंकि देखो inflation जब high होता है तो RBI का primary target होता है कि inflation को कम करें while supporting growth लेकिन जब report high होता है तो वो कही ना कही growth को impact करता है because cost of borrowing in the economy goes up तो आज के दिन में report 6.5 है ये बहुत high report है still अब ये high इसलिए है क्योंकि पिछले साल 250 BPS इस point से RBI ने report rate को बढ़ाया है क्योंकि inflation 7% से उपर चला गया था right तो वो control होके अब inflation जो है 4% के आसपास आ रहा है तो अब धीरे धीरे ये देखना पड़ेगा कि RBI कब cost of borrowing को कम करता है अभी जो monetary policy हुआ उसमें RBI ने unchanged रखा इससे पहले जो हुआ था उसमें भी RBI ने क्या किया था unchanged रखा था तो ये ध्यान देने वाली बात है at present report rate क्या है 6.50 और because of high report rate ये inflation control होता हुआ दिख रहा है because report rate के ज्यादा होने से cost of borrowing हाई होता है वो तो implication है लेकिन जो liquidity है cash in hand वो कम होता है money supply कम होता है money supply कम हुआ तो obvious सी बात है aggregate demand economy में boost नहीं हो पाता है aggregate demand boost नहीं होगा तो obvious सी बात है inflation नीचे जाएगा बढ़ते आगे next news में वो है IOB bank देखो Indian overseas bank इन्होंने एक scheme launch किया है that will let customer choose any name as their saving account number with the Chennai based lender क्योंकि IOB bank Chennai based है तो इसलिए Chennai based lender ऐसे news वाले लिखते हैं तो यह बहुत important news है जहां पर उन्होंने एक scheme किया है scheme में यह बताया कि my account my name अपने नाम से account number आप ले सकते हो IOB bank में यह scheme पूरे 49 regional offices of the IOB in India मतलब तेश भर में जितने भी IOB bank है वो सब में applicable होगा इन्होंने यह बात बताया है कि देखो scheme के तहत अगर आपका नाम लेक्स से अजीत है तो आप अजीत 007 प्रधान कुछ भी आप आपको जो जैसा मन करे रहा वैसा account number रख सकते हो राइट तो दिस इस ए वेर इंपोर्टन न्यूस क्योंकि आपको पूछ सकता है कि विच बैंक लेट्स यो अलाव टो कीप यो नेम एस डी account number तो एक सिधा simple सवाल होगा आपको ऐसे लगेगा ऐसे तो होई नहीं सकता अगर आपने ये न्यूस नहीं पढ़ा होगा तो so one of its kind of initiative यह आपको ध्यान देना होगा my account my name किस ने किया है आयोबी ने किया है यहाप एक information यह भी है कि आयोबी का 49 regional offices है पूरे इंडिया में बढ़ते आंगे next news में वो है UIDI के new CEO तो देखो जो senior IS officer अमित अगरवाल इनको बना दिया गया है CEO तो UIDI का ठीक है Unique Identification Authority of India and Director General of National Testing Agency किसको बनाया गया है सुबोत कुमार सिंग को बनाया गया है तो यह आपको याद रखना होगा यह नाम especially यह अमित अगरवाल का नाम को याद रखना होगा because UIDI के CEO के बार में exam में एक बार पहले भी पूछा गया था तो ऐसे सवाल आने के बहुत चांस है because UIDI is one organization that is in news almost every month कुछ न कुछ या तो इनको award मिलता है नितो कुछ न कुछ यह technological changes sale आते रहती है तो उनके CEO जब change हो रहे है वो हमें याद रखना जरूरी है बढ़ते आगे next news में वो है इंडिया's GDP risk 3.75 trillion तो देखो यह एक information है जो ministry of finance ने दिया उन्होंने यह बताया कि from 2014 when the economy was at 2 trillion dollar तो तब से लेके अब तक we have reached 3.75 trillion mark अभी आज के दिन में 2023 में इंडियन economy का जो size है वो है 3.75 trillion हमने किसको किसको पीछे छोड़ा है हमने United Kingdom, France, Canada, Russia, Australia को पीछे छोड़ा है अब हमसे आगे US, China, Japan, Germany ही है चार ही country है जो हमसे आगे है और हम Germany के भी बहुत close है तो ये था news वरते हैं आगे अब next news पे वो है equivalent तो देखो ये इंडिया और Maldives का joint military exercise है ये कहाँ पे चाववुतिया उत्तराखंड में होने वाला है तो देखो ये आपको याद रखना है कि equivalent किसके किसके बीच में है इंडिया और Maldives के बीच में है ये इंडियन आर्मी और जो Maldives के defense forces है वहाँ पर मतलब वो लोग इसको पतलब join करेंगे ठीक है equivalent means friend is a bilateral analysis conducted alternatively in India and Maldives एक बार इंडिया में होता है ये आपको याद रखना होगा और ये कहाँ हो रहा है ये उत्तराखंड में हो रहा है ये भी आपको धेन देना होगा बड़ते आगे next news में वह है ADBDE Asian Development Bank इन्होंने एडिल साइन किया है 130 million dollar का इंडिया के साथ for to promote horticulture in हमाचल प्रदेश हमाचल प्रदेश के farmer को horticulture business में help करने के लिए ये loan को sign किया गया है बिट्विन इंडिया एं ADB यूजिली क्या होता है ये loan from intergovernmental body to state होता है अब क्योंकि state मतलब state तो बीच में है लेकिन union हमेशा बीच में रहता है loan state को जाता है लेकिन union बीच में रहता है so it is always India and ADB लेकिन यहाँ पर हमाचल प्रदेश से भी officers थे रहे होंगे ये हर loan के case में होता है ठीक है चलो बढ़ते हैं आगे next news में वह है tax devolution amount तो देखो tax devolution को पहले समझते हैं इंडिया का जो 15th finance commission है 15th finance commission अब finance commission क्या होता है basic language में वह भी मैं आपको बता दूँ जो central government पैसा collect करती है वो पैसे से कुछ हिस्सा state को देना पड़ता है अब state को कितना देगी whether it would be equal amount whether it would depend on something else तो यह जो सारा formula है यह derive करता है finance commission finance commission को president form करता है और इसका जो terms of reference होता है वो भी देते हैं and based on that terms of reference यह अपना recommendation देती है तो devolution का मतलब यही है कि जो central government अपने share में से कितना state को बाटेगी right तो 15th finance commission के साब से 5 साल का उन्होंने बना के दिया था and based on that central government को monthly rupees 59,140 crore as a tax devolution सारे stakes को देना पड़ता है right तो वो हमें देखने की जरूरत नहीं है अगर मैं यह जहां का screenshot है P.I.B. का नीचे पूरा table बना हुआ है हर state का अलग-अलग amount है वो एकदम ही जरूरी नहीं है आपको परना आपको बस इतना जानना है कि tax devolution कितना amount का हुआ है कुछ 60,000 crore का it's 59,140 लेगे नगर आप देखोगे central government ने दिया है 1,18,280 crore as the third installment यह installment मतलब हर month में यह central government pay करती है state को तो आप बताओ कि इतना बड़ा amount central government मतलब double क्यों pay की है double इसलिए पर की है central government 1 advance installation in addition to the regular installation due in June 2023 is being released to state to enable them to speed up capital spending finance their development welfare मतलब उनके spendings को boost करने के लिए पैसा extra दिया गया है it's not extra it's the additional installment in addition to the regular installment ठीक है तो यह था important news आप मुझे बताइए 15th finance commission के जो chairman है वो कौन है ठीक है तो यह आपके लिए मैं comment section में छोड़ने के लिए रख दिया हूँ let me see how many of you answer with this we are done for the day let's meet tomorrow morning once again till then unfold your potential all the best for all the exams that you are preparing and always remember AXMB helps you prepare 50% faster okay you